हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? आशा करता हूँ आप सभी लोग ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के बारे में। जैसे कि हमसे कई बार पूछा जाता है कि ध्वनि की जो चाल होती है वो कितनी होती है, किस पदार्थ में सबसे ज़्यादा होती है, इस बारे में हम पढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं कि सबसे ज़्यादा क्या होता है। पहले मैं आपको यहाँ पे ये बताना चाहता हूँ कि ये जो डेटा है ये Ncert का है। किसका है? Ncert का है, ठीक है। और Ncert की चीज़ें ही आपको पता भी है कि मानी जाती हैं। तो Ncert से आपसे पूछा जाएगा, आपके क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और जब भी कोई डाउट होता है तो Ncert की बुक से ही उसे मैच किया जाता है। तो चलिए यहाँ पे हम पढ़ेंगे ध्वनि के चाल के बारे में। तो पहले शुरू करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि देखिए ध्वनि की चाल जब जीरो, आपने पढ़ा होगा 332 मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है। चलिए मैं इसको साफ सुथरा लिखता हूँ। आपने आपसे पढ़ा होगा 332 मीटर प्रति सेकेंड, ठीक, ध्वनि की चाल होती है, आपने यही पूछा होगा, ठीक है। लेकिन अभी मैं आपको थोड़ा सा ही बताता हूँ। देखिए 332 मीटर, अब यहाँ पे एग्जैक्ट डेटा जो किताब में लिखा हुआ मैं उसको बताता हूँ। जैसे कि जो ध्वनि की चाल होती है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे जो होती है वो कितनी होती है? 331 मीटर पर सेकेंड। क्या होती है? 331 मीटर पर सेकेंड। और जैसे ही टेम्परेचर बढ़ा दिया जाता है 22, तो ध्वनि की चाल कितनी हो जाती है? 344 मीटर पर सेकेंड, ठीक है। कितना हो जाता है? 344 मीटर प्रति सेकेंड, ठीक है। तो इतनी चीज़ें आप समझ चुके हैं। जीरो डिग्री पे कितनी होती है? 331, जिसे हम राउंड फिगर में 332 मीटर प्रति सेकंड पढ़ते हैं। चलिए अब हम देखते हैं, ये तो मैंने एग्जैक्ट फिगर आपको बता दिया Ncert का, लेकिन आपको पेपर में 332 ही मिलता है या थर्टी, तीन सौ इकतीस पॉइंट समथिंग मिलता है, तो उसे 332 ही हम लेते हैं राउंड फिगर में। तो चलिए यहाँ से समझते इस चीज़ को कि किस तरीके से हम, पहले तो आप जानिए रूम टेम्परेचर किसे कहते हैं। रूम टेम्परेचर का मतलब होता है आपका 25 डिग्री सेंटीग्रेड। क्या होता है? 25 डिग्री सेंटीग्रेड। अब देखिए आपको पता है कि जो ध्वनि होती है, ध्वनि को ट्रेवल करने के लिए एक माध्यम की आवश्यकता होती है। तो यहाँ पे आपको पता है कि जो माध्यम होते हैं तीन ही प्रकार के होते हैं, ठोस, द्रव, गैस। और आपको ये भी पता है कि सबसे ज़्यादा चाल जो होती है ध्वनि की वो किस में होती है? ये आपकी होती है सॉलिड्स में, यानी कि ठोस में।
तो चलिए हम देख लेते हैं यहाँ पे इसके बारे में, क्योंकि हमें यही जानना है इस पूरे चैप्टर में, इस पूरे सीरीज़ में कि क्या किस मटेरियल में सबसे ज़्यादा आपका जो चाल है ध्वनि का वो होता है। तो यहाँ पे देखिए पहला क्या है, पहले मैं आपको नीचे से बताता हूँ, ठीक है, ठीक है, कहाँ से बताता हूँ, नीचे से बताता हूँ। आइए, जैसे कि सबसे कम किस में होगा ध्वनि का चाल, ठीक है, वो होगा गैस में, उसके बाद होगा द्रव में, उसके बाद होगा आपका ठोस में। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आपको ये क्रम भी लिखने के लिए आ जाता है पेपर में, ठीक है। जैसे कि सबसे ज़्यादा किस में होगा, ठोस में, ठीक है, किसमें होगा, ठोस में, फिर इस तरीके का एरो लगेगा, फिर होगा द्रव, फिर आपका होगा गैस। इसका मतलब ये हो गया कि आपको डेंसिटी के आधार पे सबसे ज़्यादा डेंस का मतलब जो सबसे ज़्यादा हार्ड होगा, यानी कि सॉलिड, फिर लिक्विड, फिर गैस, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ये क्वेश्चन आ सकता है ये भी पेपर में। चलिए अब देखते हैं हम कितना कितना क्या क्या होता है। तो पहले ठोस में देखते हैं। तो सबसे कम किस में होता है, ठोस में कांच यानी कि फ्लिंट। कितना होता है, जो चाल होती है ध्वनि की वो कितनी होती है, आपका टेम्परेचर भी दिया हुआ है ट्वेंटी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड पे, सारे कितने जिन जितने भी डेटा दिए हुए ट्वेंटी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड पे दिए हुए हैं। तो देखिए कांच फ्लिंट कितना होता है, तीन हज़ार नौ सौ अस्सी, मतलब कि जो कांच है उसमें ध्वनि जो होगी वो कितने स्पीड से चलेगी, तो वो चलेगी तीन हज़ार नौ सौ अस्सी मीटर प्रति सेकंड, मतलब कि एक सेकंड में कितना जाएगा, तीन हज़ार नौ सौ अस्सी मीटर। फिर आता है आपका पीतल, पीतल आपका कितना होता है, इसमें ध्वनि की चाल कितनी होती है, चार हज़ार सात सौ मीटर प्रति सेकेंड। फिर आता है लोहा, लोहा में कितना होता है, पाँच हज़ार नौ सौ पचास मीटर प्रति सेकेंड। अब देखिए क्वेश्चन में जैसे ही आपको क्वेश्चन पूछा जाता है पेपर में, तो आपको बस स्टील तक पूछा जाता है कि जो ध्वनि की चाल होती है वो सबसे ज़्यादा किसमें होती है, तो डायरेक्ट क्वेश्चन आपका आता है ठोस में, या फिर अगर आपको ऑप्शन देता है तो स्टील तक ही देता है। कहाँ तक देता है, स्टील तक ही देता है। लेकिन अगर आपके ऑप्शन में निकिल आ जाए या एल्युमिनियम आ जाए तो सब इन दोनों को भी ऑप्शन में देख के हम करेंगे। तो सबसे ज़्यादा जो स्पीड होती है ध्वनि की वो किसमें होती है, एल्युमिनियम में कितनी होती है, छः हज़ार चार सौ बीस मीटर प्रति सेकेंड। उसके बाद जो निकिल है हमारा, तो निकिल में कितना होता है, छः हज़ार चालीस मीटर प्रति सेकेंड। तो क्वेश्चन को हम समझ लेंगे, इस डेटा को दिमाग में रख लेंगे कि किस तरीके से ऑप्शन आता है। मान लीजिए आप सिर्फ स्टील तक ही पढ़ते हुए जाते हैं, क्योंकि हमें हर जगह स्टील ही पढ़ाया जाता है, स्टील के ऊपर नहीं पढ़ाया जाता। अब आपसे क्वेश्चन में निकिल भी आ गया तो आप स्टील लगा के आएंगे तो आपका आंसर जो हो जाएगा वो गलत हो जाएगा, ठीक है। तो आप इन सब चीज़ों को जानिए, ये Ncert class 9 की किताब है, आप ले के इसको पढ़ भी सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं अपने अगले को।
फिर आता है द्रव। द्रव मतलब क्या होता है? लिक्विड चीज़ें। तो लिक्विड में क्या होता है, जो ध्वनि की चाल होती है ठो, ठोस की अपेक्षा क्या होती है, कम होती है, लेकिन गैस की अपेक्षा क्या होती है, ज़्यादा होती है। अब देखिए समुद्री जल में कितने स्पीड से ये जा सकती है, तो ये जा सकती है एक हज़ार पाँच सौ इकतीस मीटर प्रति सेकेंड। फिर आता है जल, आसुत जल। देखिए आसुत जल क्या होता है? आसुत जल वो होता है जिसमें इलेक्ट्रिसिटी फ्लो नहीं होती है, इसे डिस्टिल वाटर भी कहते हैं। तो इसका जो ध्वनि की चाल है इसमें ये कितना है, चौदह सौ अट्ठानवे मीटर प्रति सेकेंड। फिर आता है एथेनॉल। अब एथेनॉल जो है, एथेनॉल में जो स्पीड होती है ध्वनि की वो कितनी होती है, तो ये होती है बारह सौ सात मीटर प्रति सेकेंड। फिर आता है मेथेनॉल। तो मेथेनॉल की जो स्पीड होती है वो कितनी होती है, ग्यारह सौ तीन मीटर प्रति सेकेंड। अब देखिए गैस, तो सबसे ज़्यादा स्पीड जो होती है ध्वनि की वो सबसे ज़्यादा कम किस में होती है, गैस में होती है। तो देखिए सबसे ज़्यादा कम किस में होगी, सल्फर डाइऑक्साइड। सल्फर डाइऑक्साइड का मतलब क्या होता है, एस ओ टू। क्या होता है, एस ओ टू। और देखिए जो आजकल के बच्चे हैं वो अपने बाल को इस तरीके से खड़े खड़े करते हैं, नहीं ठीक है, तो बाल खड़े करने के लिए एक कंपाउंड लगाया जाता है, ठीक है, बाल को स्ट्रेट करने के लिए। तो इसमें जो कंपाउंड यूज़ होता है उस वो किसका बना होता है, सल्फर का बना होता है, ये भी आप ध्यान में रखेंगे। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन में जो स्पीड है ध्वनि की वो कितनी होती है, तीन सौ सोलह मीटर प्रति सेकेंड। फिर आता है वायु, ठीक है, यानी कि एयर। तो इसमें जो स्पीड होती है कितनी होती है हमारा, देखिए वायु का मैंने बताया ना आपको कि ध्वनि की चाल, देखिए जीरो ये जो डेटा है ये तीन सौ छियालीस से किसका है, पच्चीस डिग्री सेंटीग्रेड का। और मैं आपको बताया हूँ शुरू में ही कि जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे कितना होता है बाबू, ये होता है तीन सौ इकतीस मीटर प्रति सेकेंड। फिर आता है twenty two degree, twenty two degree पे कितना होता है, ट्वेंटी टू डिग्री पे आपका होता है तीन सौ चौवालीस मीटर प्रति सेकेंड, तीन सौ चौवालीस मीटर प्रति सेकेंड। फिर आता है आपका वायु तीन सौ छियालीस मीटर प्रति सेकंड, ये कितने टेम्परेचर पे होता है, ये होता है ट्वेंटी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड पे, ठीक है, ये ध्यान में रखेंगे आप। चलिए हीलियम, हीलियम पे जो आपका होता है स्पीड वो कितना होता है, हीलियम गैस में साउंड की स्पीड कितनी होती है, नौ सौ पैंसठ मीटर प्रति सेकंड। फिर आता है हाइड्रोजन, हाइड्रोजन में स्पीड कितनी होती है ध्वनि की, तो ये होती है बारह सौ चौरासी मीटर प्रति सेकंड, ठीक है। तो दोस्त ये हो गया वीडियो, और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, एंड फाइनली वीडियो देखने के thanks for watching Sudhir tutorial.